जाए मतरे दोस्तों एक एसमा आपका स्वागा था आज के इस वीडियो में आप लोगों FNDK T60X की जो की एक टावर स्पीकर और FNDK 6000U की जो की एक 5.1 होम तेटर है इन दोनों की sound comparison करने वालों दोस्तों और उससे पहले मैं कुछ आप लोगों बाते बता दो जो टावर स्पीकर है यह एक्चुली मैंने फ्रेंट पर रखा हुआ तो दोनों ही को सेम पोजिशन पर रखा हुआ था फ्रेंट के तरफ तो जो sound recording हो रही थी वो सिफ one direction से हो रही थी सिफ फ्रेंट से हो रही थी और यहां पे जो 2.1 था इसको मैंने जैसे rear, front, center जैसे speakers होता है उसी तरफ प्लेस किया होता तो इसकी sound आ रही तो वो चारों तरफ से record हो रही थी तो चले दोस्तों कुछ गाने पर तर फिर मा को बताऊंगा किसकी sound बढ़ी है, किसकी खराब है, किसकी खराब है और किसकी बढ़ी है और अगर यह वीडियो पसंद दे था प्लिस से इसको लाइक कर दीजिए गए प्लिस तो दोस्तों जैसे कि आप लोग ने इन दोनों के sound सुनी तो यहाँ पर जो sound के loudness वो दोनों ही home theater से काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी अच्छी है ज्यादा loud है अगर बड़े से room है तो उसके लिए काफ़ी बढ़िया है दोनों ही home theater के loudness अगर यह tower speaker भी लेते है तो इसकी जो loudness वो आपके room के लिए बहुत ही काफ़ी बढ़िया और 6000U के loudness भी काफ़ी बढ़िया है और बात करते हैं दोस्तों clarity की तो जो clarity आती है दोस्तों वह दोनों ही home theater की काफ़ी अच्छी है अगर इंडिविजुली देखे तो बट साथ में जब भी इन दोनों को साथ में अगर देखते हैं तो दोस्तों 6000U है उसकी जो clarity वह काफ़ी अच्छी आती है क्योंकि जो speaker से उ front के speakers है center के speakers और rear के speakers को जाने हैं जैसे हम लोगों प्लेस किया हुआ है उससे सबसे जो sound आती है अगर बीच में आप बैठे हो चारो तरस में को जो sound आई की तो उसकी clarity वह काफ़ी अच्छी आती है front facing जो सामने के तरफ अगर face करते हैं tower speakers को उसके मुकाबले बट जो tower speakers के clarity वह भी काफ़ी अच्छी है मतलब खराब नहीं है बट ये दोनों को comparison करने के समय आपको समझ में आता है कि clarity ज्यादा F6000U की अच्छी है और बात करते है बेस क्वालिटी की दूस्तों तो यहां पर जो tower speaker T60X की जो उसकी जो बेस है 8H को जो drivers लगे हुए दो लगे हुए उसकी वज़े से यहां पर जो sound आपको मिलती है बेस की या बेस effect जो मिलता है वो काफी अच्छा है बनलो काफी बढ़िया है 6000U के मुकाबले बट जो 6000U की जो आपको उफर मिलती है 8H को उफर उसके भी है बट जो उसकी भी जो base quality वो भी काफी अच्छी है और काफी thumping effect उसमें भी आता है बट अगर बेस चाहिए ज्यादा चाहिए तो T60X काफी अच्छी option आपके लिए यूंकि आपके जो बेस मिलता है वो काफी ज्यादा श्रेक करती है और अगर इन दोनों से आपको कोई एक खरिदना है यार यह T60X यह 6000U में confused हो तो उसके लिए मैं आपको बता दो दोस्तों अगर आपको base quality base ज्यादा heavy चाहिए तो यह T60X काफी अच्छी है clarity भी बढ़िया है sound loudness भी है mic भी मिलता है bluetooth भी मिलता है सब कुछ ही रहा पर मिल जाता है बट अगर clarity चाहिए और 5.1 effect चाहिए इसमें भी base काफी बढ़िया है अगर उस तरह की base चाहिए तो दोस्तों यह F6000U काफी बढ़िया option है और अच्छी sound आती है इसमें आपको जो room अगर आप इसको ठीक तरीके से लगाए प्लस अगर ठीक तरीके से input दे 5.1 input तो जो sound clarity quality जो आएगी वो काफी अच्छी आएगए इसके मुकाबले T60X के मुकाबले तो दोस्तों यह जी मेरा को sound comparison FNTK 6000U की और T60X की उमीद है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया पसंद आया तब इसको प्लीज लाइक कर दीजिए शेयर कीजिए नीचे कमेट के दोस्तों धन्यवाद जाए माता दी